बहुत दिन से bluetooth हेडसेट नहीं आए थे चैनल पे, बहुत दिन से क्या मतलब मैं कम ही रिव्यू करता हूँ उनको, पर आज जब आए हैं तो एकदम तुम्हें पता ना महँगा मसाला। sony के extra bass वाले हेडफोन आए हैं जिनका मॉडल है W H X B nine one zero N, very long model sir. तो ये हमारे 14,990 यानी कि 15,000 रुपीस के हेडफोन्स हैं और 15,000 रुपीस में काफी सारे फीचर लाते हैं। बाकी extra bass तो है ही, extra bass वाली सीरीज में फुल धमाकेदार बेस। अब बाकी तो देखते हैं और क्या क्या इसके अंदर, खोल लेते हैं। ये रहा हमारा sony का बॉक्स, इसको हमने लिया खोल पहले ही चेक करने के लिए। यहां निकल जाता है एक और sony का बॉक्स, इसमें बढ़िया से पाउच में हमारे हेडफोन्स। और सीरियसली इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना केस की, वो बहुत बढ़िया है। यहाँ पे sony लिखा हुआ आप देख सकते हो, और यहाँ पे sony की 360 रियलिटी ऑडियो की फ्री ट्रायल मिलता है। यहाँ पे पीछे यहाँ पे कोड है, वो मैं नहीं दिखा रहा आपको क्योंकि मैं ट्राई करूंगा इसको। बाकी बड़ी बड़ी दो पुस्तकें जो नहीं पढ़नी हमारे को, type A to type C cable निकल जाती है इसके अंदर से, और एक हमारी ऑक्स केबल निकल जाती है। एंड फाइनली ये निकल जाता है हमारा हेडफोन। हेडफोन की बिल्ड क्वालिटी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे को पॉलीकार्बोनेट बिल्ड मिल जाती है, प्लास्टिक पे है मतलब, और जो प्लास्टिक यूज हुआ है बहुत बढ़िया क्वालिटी का है, ज्यादा वेट भी नहीं है, और जो बिल्ड है वो भी काफी स्टडी फील हो रही है। एंड यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कितना मर्जी मोड़ लो, कोई टूटने वूटने की टेंशन नहीं है यहाँ पे। और इसको ना हम कुछ ऐसे भी फोल्ड करके रख सकते हैं। यहाँ पे हमारे को पावर ऑन ऑफ बटन मिल जाता है, यहाँ पे नॉइज कैंसिलेशन और एम्बिएंट मोड वाला बटन मिल जाता है, इसका आगे बताता हूँ। Type C for charging and यहाँ पे ऑक्स इनपुट। और जैसे कि प्रीमियम हेडसेट है तो जो इनके कुशन है ना वो भी भाई बहुत प्रीमियम है। प्रीमियम से मतलब समझ लो, पी से प्रीमियम और पी से पोला, हेडबैंड भी और कुशन भी। एंड बात आती है कंफर्ट की, comfort is really very nice. And जो इसका वेट है वो 252 ग्राम्स है, तो हेडफोन के हिसाब से कोई ज्यादा नहीं है। जब आपका 250 ग्राम्स के आसपास वेट होता है ना तो ज्यादा नहीं होता, और अगर आप लॉन्ग आवर्स में यूज करोगे तो डेफिनेटली आपको कोई फील नहीं होगा। और ये जो हमारा हेडफोन है bluetooth वर्जन 5.2 के साथ आता है, तो कनेक्टिविटी में डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं होने वाली। टर्न ऑन एंड भड़ाक से कनेक्ट एकदम फोन के साथ। एंड इसके ईयर कप्स बता रहा था ऐसे मुड़ जाते हैं, तो हम इसको अगर ऐसे रखेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसे एडजस्ट हो जाएगा ताकि आपको दिक्कत ना हो, मतलब ऐसे समझिए ना वही। एंड बात आती है कोडेक्स की, तो जो जो कोडेक्स से सपोर्ट करता है वो सारे आपकी स्क्रीन पे वीडियो पॉज करके आप देख सकते हो। And talking about the battery, battery backup भाई बहुत तगड़ा है। 30 आवर्स का बैकअप आपको मिलेगा फुल चार्ज करने पे अगर anc ऑन के साथ यूज करते हो, और अगर anc ऑफ रखोगे तो आपको 50 आवर्स का बैकअप मिल जाएगा। और ये जब से मेरे पास आया ना, मैं इसको एक हफ्ते से यूज कर रहा हूँ और डेली का मतलब थोड़ा बहुत यूज होता है, और अभी भी इसकी बैटरी 65% के आसपास है, तो मैं कहूंगा बैटरी बैकअप भाई तोड़ है, ताबड़तोड़। एंड ये फास्ट चार्जिंग के साथ भी आता है, 10 मिनट अगर आप इसको चार्ज करते हो तो आपको 4.5 आवर्स का बैकअप मिल जाएगा इमरजेंसी के लिए, ऑन the go full गाने अगर ट्रैवल कर रहे हो तो। इसके अंदर हमारे को स्विफ्ट पेयरिंग भी मिल जाती है। जैसे हम इसको ऑन करते हैं ना तो कोई भी विंडोज का अगर पीसी या लैपटॉप आपके पास है तो उसके अंदर आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाएगा कनेक्ट करने के लिए, जैसे एक्सबॉक्स का कंट्रोलर होता है ना, सिमिलरली वैसे ही। और ये हमारा मल्टी पेयरिंग के साथ भी आता है, आप साइमल्टेनियसली दो डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हो और उसके अंदर इंस्टेंटली स्विच हो जाता है, जैसे भी कॉलिंग रहे, म्यूजिक रहे, कोई टेंशन नहीं है। और बेस्ट पार्ट आता है touch controls. इसका जो राइट वाला हेडफोन है ना, राइट साइड में पूरा पोर्शन टच है। इसके अंदर हमारे को वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज करनी हो, गाना चेंज वगैरह करना हो, अलग अलग जेस्चर्स हैं जो आपको इसकी यूजर मैनुअल मिल जाएंगे, वो हम यहाँ से कर सकते हैं। और एक सबसे बढ़िया चीज इसके अंदर पता है क्या है, जैसे हम म्यूजिक सुन रहे हैं या फिर हम कोई काम मीटिंग वगैरह अटेंड कर रहे हैं, कोई आपका दोस्त या भाई बंधु आया घर पे, हाँ भाई कुछ बात करनी है, तो जस्ट राइट वाले के ऊपर आपको हैंड रखना है, इसके अंदर गाने भी पॉज हो जाते हैं और आपका जो एम्बिएंट मोड है वो अपने आप टर्न ऑन हो जाता है। एम्बिएंट मोड में होता है ना, बाहर की आवाज अपने आप आ जाती है अंदर, तो वो चीज आपको इसके अंदर मिल जाएगी। और anc और एम्बिएंट की बात हो रही है, इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन मिल जाता है। एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन में वही जैसे हम हेडफोन सिर पर लगाते हैं तो जो बाहर की नॉइज है वो काफी हद तक एकदम खत्म हो जाएगी। डेसिबल्स कितने करता है वो मुझे नहीं पता, बट परफॉर्मेंस जो एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन की है वो काफी सही है। और जो हमारा एम्बिएंट मोड है उसके अंदर बाहर की आवाज हमारे को सुनाई देती है थ्रू हेडफोन्स, वो भी ठीक ठाक वर्क कर जाता है। और हाँ, इसी के साथ हमारे को सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी मिलता है। आपको सॉफ्टवेयर दिखाता हूँ इसका। यहाँ पे सोनी हेडफोन्स कनेक्ट करके एप्लीकेशन मिल जाती है। इस एप्लीकेशन के अंदर आप जैसे हेडफोन आप कनेक्ट करोगे तो वो शो कर जाएगा। यहाँ पे बैटरी परसेंटेज दिखा रहा है, यहाँ पे हेडफोन टर्न ऑन ऑफ भी कर सकते हो आप, और बाकी क्या आप गाने वाने सुन रहे हो जो भी है। और अभी आप देख सकते हो सॉफ्टवेयर अपडेट इसके अंदर आ रखा है, तो वो ये आपको कोई सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगा तो ऑटोमेटिकली आप इस ऐप से अपडेट कर सकते हो। एंड देन यहाँ पे आपको साउंड मिलता है। साउंड के अंदर अलग अलग आपको यहाँ पे इक्वलाइजर मोड्स मिल जाते हैं जो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे ईयर शेप वगैरह जो 360 रियलिटी ऑडियो का बता रहा था ना आपको मेंबरशिप वाला, यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। देन यहाँ पे थर्ड टाइम मिलता है हमारे को सिस्टम, यहाँ पे टू डिवाइसेस वाला ऑप्शन मिल जाता है। वॉइस असिस्टेंट आपको इसके अंदर मिलता है। यहाँ पे आप अपना अमेजॉन अलेक्सा सेटअप कर सकते हो। और इसका जो राइट वाला हेडफोन है उसके ऊपर टैप एंड होल्ड करके आप इसका अलेक्सा वेक कर सकते हो, क्योंकि अलेक्सा बिल्ट इन वाला हेडफोन है ये। यहाँ पे टच सेंसर कंट्रोल पैनल का ऑन ऑफ है, यानी कि अगर आपको एक्सीडेंटल टच नहीं चाहिए तो ये आप ऑफ कर सकते हो। और ये हमारा noise cancellation and ambient mode वाले ऑप्शन हैं। ऑटोमेटिक पावर ऑफ का ऑप्शन मिलता है, लाइक अगर आप हेडफोन ऑफ करना भूल गए तो कितने मिनट बाद ये ऑफ करवाना है आपको, तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं। मिनिमम 15 मिनट्स है। Then notification and voice guide, और यहाँ पे सॉफ्टवेयर डाउनलोड, और उसके अलावा यहाँ पे सेटिंग्स वगैरह मिल जाती हैं। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर में भी काफी सारे फीचर्स है जिससे आप ट्यूनिंग वगैरह कर सकते हो। अब ये हेडफोन की पूरी बातचीत हो चुकी है। लास्ट बचता है माइक क्वालिटी और हेडफोन की क्वालिटी, मतलब कि कैसी साउंड क्वालिटी है। extra bass है, बेस तो पूरा मिलेगा, बट आपसे ओ भाई साहब इसका anc इतना तगड़ा काम करता है ना, मैं लगा घबरा गया कि क्या हो गया एकदम से। पहले साउंड क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं। extra bass है तो ऑब्वियसली बेस तो तगड़ा आपको मिलेगा ही। बेस ज्यादा होने की वजह से ना जो मिड्स हैं, जो आपके वोकल्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं बैठे बैठे लगेंगे आपको, जो डिफॉल्ट मोड है। बाकी आप इसके इक्वलाइजर मोड से चेंज करके डेफिनेटली उस चीज को चेंज कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग मैनुअल करना हो या अलग अलग मोड चेंज करने हो, उसके अंदर आप जो अपनी बेस कम कर सकते हो। उसके बाद आपका एक्सपीरियंस बढ़िया रहेगा। मिड्स अच्छे हैं, ट्रेबल भी अच्छा है और लाउडनेस भी अच्छी है। लॉन्ग आवर्स में अगर आपको सुनना हो तो लाउडनेस वैसी नहीं है कि कान में चुभने लगे। तो साउंड क्वालिटी के मामले में डेफिनेटली मैं कोई सवाल नहीं उठा रहा। जो शुरू में मैंने बताया था कि बेस ज्यादा लगेगा तो वो आप चेंज कर लेना।
और ये इसका माइक टेस्ट है, ऐसी कुछ क्वालिटी आपकी जाएगी अगर आप भाई मीटिंग्स वगैरह के लिए लेते हो हेडफोन ये, या कॉलिंग वगैरह के लिए फोन पे, जिम में जब भी कॉल आएगी तो कुछ ऐसी आवाज ये है आपकी, मतलब जाएगी दूसरे इंसान को। आपको कैसी जा रही है? शेयर, सब्सक्राइब, लाइक कुछ सुनाई दे रहा है?
भाई माइक की क्वालिटी भाई काफी डिसेंट है और नॉइस कैंसिलेशन भी अच्छा खासा कर दिया इसने, क्योंकि फैन चल रहा है यहाँ पे, पीछे एसी चल रहा है, तो वो वाली साउंड बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं हुई। अगर आपने ढंग से नहीं सुनी तो हेडफोन लगा के बैक करके दोबारा सुन लो, आपको पता चल जाएगा। एंड ये हमारा bluetooth वाला आता है, तो पीसी के साथ यूज करना हो, फोन के साथ यूज करना हो, कंसोल के साथ मत सोचना क्योंकि कंसोल में डिफरेंट सेटअप होता है, जैसे PS5 में और PS4 में, इवन Xbox में, तो उसमें तो नहीं चलेगा ये। तो बस ये था इनका रिव्यू। 14,990 रुपीज के हैं ये, तो ऑब्वियसली एक प्रीमियम सेगमेंट के हेडफोन्स हैं, दिक्कत कोई है नहीं हेडफोन में। अगर आपका बजट है तो आप इनको कंसिडर कर सकते हो। बाकी सोनी की डिवाइस है डेफिनेटली, तो आपको बिल्ड क्वालिटी और सब कुछ तो काफी सही मिल जाता है। सॉफ्टवेयर सपोर्ट मेरे को अच्छा लगा एंड साउंड क्वालिटी, मैं बेस लवर हूं, मेरे को तो पसंद आई पर्सनली। यही था आज की वीडियो में। कैसे लगी वीडियो, कैसा लगा हेडफोन, मैं कैसा लगा, लाइक कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।